हेलो बच्चों, आज हम फ्रिक्शन का वीडियो नंबर 2 लेके आए हैं, जिसमें एंगिल ओफ रिपोस और इंक्लाइन प्लेन के उपर फ्रिक्शन से रिलिटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, जितने भी ट्रिक्स हैं, जितने भी तरीके हैं, वो सब सिखाएंगे, जरूर सब इस वीडियो में तुम्हारी हालत कराब हो जाएगी, स्टाटिक और कानेटिक फ्रिक्शन आना बहुत ज़रूरी है, अगर आप जेए मेंस या नीट को टार्गेट कर रहे हो, या आप क्लास 11 में ही हो, तो स्टाटिक कानेटिक फ्रिक्शन का पहला वीडियो जरूरू तो देख लो यार, उसके बाद इस पर आओ मजे आएंगे, चलो अगर आता है स्टाटिक कानेटिक तो देखो, तो आज स्टाट करेंगे जो टॉपिक है, उसका नाम एंगिल ओफ रिपोज है, किताब में देखोगे तो यार यह पांच-देस मिनट का टॉपिक है, पर मैं पढ़ाऊँगा तो आप जानते हो, डिटेल में सारी बाते हैं, इससे रिलेटेट कोश्चन सब बताऊँगा, तो एंगिल ओफ रिपोज का बर्थ कहां से हुआ, मालो यह एक इंक्लाइन प्लेन है, बहुत बढ़िया, इसके उपर एक मास एम रखा है, बहुत बढ़िया, अंगिल बढ़ाते जाओ, थोड़ी दरबाद यह मास स्लाइट करने लगता है, तो हम इसी बारे में बात करेंगे, कि अंगिल बढ़ाने पे यह मास नीचे क्यों गिरता है, इंक्लाइन पर रखो नहीं गिरता बढ़ाया, नहीं गिरा बढ़ाया, तो आपके तरह अब फिस करेंगे इस तरफ component कितना आता है mg sin theta और इस तरफ component कितना आता है mg cos theta अगर यह चीज़े नहीं आती तो laws of motion के और वीडियो देखो मेरे समझ में आएंगी अभी के लिए समझो mg का दो component एक इंक्लाइन के along mg sin theta एक इंक्लाइन के perpendicular mg cos theta अब मैं इस mg को हटा सकता हूँ क्योंकि इसके दो component वैने लिख लिए हैं ठेक है आच्छा अब यह block नीचे फिसलना चाहता है किस force की वज़े से mg sin theta की वज़े से यह block नीचे गिलना चाहता है normal reaction ने mg cos theta को balance करके रखा है normal reaction is equals to mg cos theta इन दोनों में आपस में एक दुसरे को balance करके रखा है पर यह block नीचे फिसलना चाहता है because of mg sin theta अच्छा भाई तो इस block को बचाने वाली force कौनसी आएगी उपर की तरफ लगेगी कौनसी force friction की force along the surface ऐसे जहां से contact हुआ relative motion को अपोस करना चाहता है block के फिसलने को तो यह friction उपर की तरफ लगेगा और block को गिरने से बचाएगा उपर maximum जो friction लग सकता है बच्चों जो maximum friction उपर लग सकता है वो होता है limiting friction और बच्चों limiting friction की value होती है mu s into n यानि limiting friction होगा mu s और n की value mg cos theta तो जो force इसको गिरने से बचा रही है उसकी maximum value हो सकती है mu s mg cos theta और जो इसे गिरना चाहा रही है वो है mg sin theta अब बड़ा असान हो जाएगा analysis करना हम मानते हैं theta की value छोटी है small value है देखो जब theta small होता है तो sin theta भी small होता है होता है कि नहीं और cos theta large होता है example के लिए cos 0 और sin 0 sin 0 छोटा सा sin 0 कितना होता है 0 cos 0 कितना होता है 1 तो theta जब छोटा होगा cos theta बड़ा होगा cos theta बड़ा होगा तो ये वाली force बड़ी होगी limiting friction वाली maximum friction वाली और sin theta छोटा होगा तो ये force छोटी होगी मतलब शुरू में जो गिराने वाली force है वो बहुत कम है और जो बचाने वाली force है वो बहुत जादा है तो शुरू में block नहीं फिसलता इसलिए छोटे angle पे, बहुत छोटे angle पे मैं इस marker रखूँ तो एक फिसल के नीचे नहीं गिरेगा angle बढ़ाऊंगा, बढ़ाऊंगा, बढ़ाऊंगा तो देखो फिसल के नीचे आ गया छोटे angle पे तो नहीं गिरता, ठीक है, बहुत बढ़िया मैं एक काम करता हूँ, theta को थोड़ा बढ़ाता हूँ मैंने theta को थोड़ा increase किया theta को increase किया करते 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 एक situation आई maximum force थी, mu, s, mg, cos, theta cos theta की value कम होगी यानि ये वाली force थोड़ी ज़ादा हो जाएगी ये force थोड़ी कम और block की sliding start हो जाएगी क्या आपको logic समझ में आ रही है कि जब theta कम होता है तो चीज नीचे नहीं गिरती theta बढ़ाते बढ़ाते एक condition ऐसे आती है और body slide करने लगेगी तो बच्चों वो जगा वो जगा जहाँ पे body is just about to slip या just about to slide आ जाए उस जगे पे जो angle होता है उस angle को बोलते है angle of repose angle of repose क्या है बच्चों angle of repose क्या है angle of repose is the maximum theta at which block stays at rest उससे ज़्यादा theta करोगे तो block गिर जाएगा यह ऐसे बोल सकते हो theta at which block is just about to slide ऐसा theta जिस पे just वो गिरने वाला हो इसके उपर का theta लोगे तो यह गिर जाएगा नीचे लोगे तो सेफ रहेगा maximum theta at which block इससे उपर theta पे block गिरने लगेगा ऐसे angle को हम बोलते है angle of repose तो मैं यहाँ theta की जगा angle of repose के लिए theta r यूज करूँगा तो मैंने लिखा theta r theta r सिर्फ तभी balance होगा हमेशा balance नहीं रहेगा शुरू में neutrally force जादा बाद में शुरू में यह force जादा बाद में यह force जादा बीच में दोनों बराबर यहाँ से mg mg cancel यहाँ से mu s is equals to sin theta upon cos theta कितना हो जाएगा tan theta r यह इदर जाएगा sin theta by cos theta tan so tan theta r is equals to mu s यह angle of repose का formula बन गया क्या formula बना angle of repose का tan theta r is equals to mu s यह angle of repose is equals to tan inverse mu s यह इसका formula बन गया tan inverse of mu s देखो तो यह angle of friction के बराबर ही आया है है ना तो angle of repose समझ में आया वो angle जिस पर block rest पे है उससे उपर rest पे नहीं रहेगा उससे नीचे भी rest पे रहेगा यह वो angle जिस पर block बस slide करने वाला था उससे थोड़ा आगे बढ़ाया तो block slide कर गया this is called angle of repose clear हुआ क्या formula है tan theta r is equals to mu s यानि अगर हमें एक्जाम में static friction के coefficient की value पता हो तो हम angle of repose निकाल सकते है ठीक है clear है अच्छा ठीक है तो यह समझ में आ गया मतलब कहने का यह है कि जो हमारा given angle है जो हमारा given theta होगा अगर वो angle of repose से छोटा है बच्चों तो no sliding कोई sliding नहीं होगी ठीक है friction force कैसी होगी body किस पे होगी body rest पे होगी rest पे होगी तो static friction होगा बच्चों static friction बच्चों किसके एक्कोल होता है पिछला वीडियो जरूर देखो या friction जिरुआ है किसके एक्कोल होता है applied force के ठीक है एकदम clear cut concept अच्छा मान लो theta theta r के बराबर हो जाए तो क्या है just about to slide just about to slide just about to slide में कौन सा friction लगता है limiting friction ठीक है न और limiting friction के हमारी value decided होती है कितनी होती है mu is into n और मान लो बच्चो theta हो गया greater than theta r अब क्या हो रहा है भाई angle बड़ा हो गया angle of report से body slide करेगी तो sliding starts sliding starts यानि body motion में आगी बच्चो motion में आगी तो कौन सा friction kinetic friction कौन सा friction kinetic friction kinetic friction की value तो भी constant होती है कितनी होती है mu k into n तो ये तीन condition का में ध्यान देना है कि given angle angle of report से छोटा है उसके बराबर है या उससे बड़ा है यदि छोटा है तो कोई motion नहीं होगा static friction लगेगा बराबर है तो just about to slide तो limiting friction और बड़ा है तब तो sliding start हो जाएगी इसकी बाते दिमाग में अगर आप डाल सके इसकी अगर आप चाहे तो स्क्रीन शॉट या आप नोट्स बना रहे हो तो नोट्स दे लें इसके बाद चलते हैं कोशन की तरफ तो हमें कोशन लेते हैं एक्सक्लेरेशन आईए यह हमें कोशन दिया है यहाँ पर जो एंगिल है वो है 30 डिग्री और यहाँ एक मास एम रखा हुआ है ठीक है एंगल ओफ रिपोस कितना है मेरा 45 डिग्री अब इसके बाद हमसे बोला कि बॉड़ी रेस्ट पे है कि मोश्चट पे है no sliding मतलब body किस पे है rest पे है rest पे है या तो इस पर force कौन कौन सी लगेगी इधर लगेगी बोलो mg sin 30 इसी force की वज़े से गिरने वाला है अब जब body rest पे होती है तो कौन सा friction लगता है static और भाई static friction static friction किसके एक्वल होता है applied force के क्योंकि body motion में नहीं है तो यानि इस टाइम उपर की तरफ जो friction लगेगा वो होगा static friction and that static friction will be equal to mg sin 30 अगला पार्ट पूचा है कि acceleration अब body rest पे है यार तो acceleration की बात ही नहीं होगी acceleration of body will be zero clear हुई ये बात clear हुई अच्छा नहीं clear हुई तो चरहे इसको एक तरह से और देख सकते थे इन्होंने बोला angle of repose 45 degree है तो angle of repose 45 होने से हमें क्या पता चलता है कि tan theta r is equals to mu मतलब tan 45 degree is equals to mu यानी mu की value होगी 1 बहुत बड़ी है अब आप देखो इधर force लग रही है mg sin 30 उपर लगे की friction आओ चेकल लेते हैं कि limiting friction की value कितनी है limiting friction की value बच्चों limiting friction होता है mu into n यही होता है limiting friction नॉर्मल reaction निकानना पड़ेगा देखो इस तरफ force आएगी mg cos 30 पिछले example में मैंने दिखाया इधर sin आता है इधर cos आता है और यह normal reaction normal reaction किसके बराबर होगा mg cos 30 क्योंकि कोई vertical इस तरह का motion नहीं हो रहा incline के vertical plane में कोई motion नहीं n किसके equal mg cos 30 so mu into mg cos 30 mu की value 1 multiplied by mg cos 30 cos 30 बच्चों किता होता है root 3 by 2 ठीक है तो कितना हो गया mg by 2 multiplied by 1.732 और देखो यह आली force किती है mg sin 30 sin 30 कितना होता है 1 by 2 तो इस तरफ जो गिराने वाली force है वो mg by 2 और जो limiting friction हो सकता है mg by 2 into 1.732 मतलग की जो applied force है कौन सी applied force है यह जो गिराना चाह रही है that is less than maximum static friction maximum static friction बोले तो f limiting limiting friction जादा है as compared to गिराने वाली force है मतलब भी गिरेगा नहीं body का motion तभी start होता है जब applied force limiting friction को भी cross कर जाए जो कि यहाँ पर नहीं करेगी clear अब नहीं करेगी तो हमारा यह body किस पर जाएगी rest पे अब body rest पे है तो कौन सा friction add करेगा static friction और static friction किसके एक्वल होता है applied force के और applied force है कितनी हमारी mg sin 30 तो किसी भी logic से आप चलो मैंने पूरी logic बताई कि angle of repose 45 होने का मतलब क्या है मतलब है कि tan theta r is equal to mu tan 45 is equal to mu mu की value हमने निकाल ली बन फिर हमने कहा कि चलो limiting friction निकालते है mu n n निकालने के लिए mg cos 30 हमने बोला इन इसके बराबर फिर mu into mg cos 30 तो हमने देखा limiting friction की value जो गिराने वाली friction है sorry गिराने वाली जो force है उससे जादा है व्यादि अभी body motion में नहीं आ सकते है ठीक तो हमने बोला limiting friction applied force से बढ़ा है अब ऐसा है क्या अभी clear है बात एक example और देख लेते हैं इसी case में मानलो अभी भी हमसे बोलता है कि angle of repose suppose करो हमसे अभी कहता है the angle of repose is ध्यान से देखना example पर example ज़्दा जाओंगा angle of repose is 37 degree find if the body is at rest or motion calculate friction force आओ देखो मानलो मैं यह inclined plane बनाऊं और इस angle को इस बार मैंने कर दिया मानलो angle कर दिया 45 degree और यहां रखा है मासे में ठीक और angle of repose 37 है अच्छा तो theta r कितना है मेरा 37 theta given कितना है 45 which is greater than angle of repose यानि जो angle है वो angle of repose से ज़्यादा है अब body slide करेगे तो हम लिखेंगे body will slide क्यों slide की because given angle is greater than angle of repose अब body नीचे गिरेगी तो हम समझ गए ठीक है clear है cool अब body नीचे गिरेगी तो body किस में है बच्चो motion में है motion में होगी इस तरफ force बोलो mg sin 45 इस बार है न 45 sin 45 और पीछे बच्चो कौन सा friction आ जाएगा kinetic because body is in motion तो कौन सा friction kinetic friction पीछे एक तरफ friction की value बोलो friction की value होती है kinetic friction की value constant होती है mu kn यही तो होती है mu kn normal reaction निकाल लोगे इस तरफ force आएगी mg cos 45 और इसके perpendicular में normal reaction तो normal reaction किसके equal हो गया mg cos 45 तो हम लिखेंगे mu k into mg cos 45 this is frictional force कौन सा friction है kinetic friction फिर बूच्चरा body का acceleration बताईए तो आप body का FBD बना लीजे m mass की body है इस तरफ force लग रही है mg sin 45 नीचे की रहेगा उपर kinetic friction mu k mg cos 45 तो net force किदर है downwards तो यह का acceleration equation क्या बनेगी net force किस तरफ है नीचे की तरफ तो equation क्या बनेगी mg sin 45 minus mu k into mg cos 45 is equals to mass into mass into acceleration यहां से mm cancel mm cancel तो acceleration g sin 45 minus mu k into cos 45 clear हो गया g sin 45 minus mu k into cos 45 कर दिया हमने acceleration की value मिल गई तो चेक करना होगा कि जो angle of repose दिया है क्या वो given angle से बड़ा है कि छोटा हम देखा छोटा था मतलब body slide करेगी slide करेगी कौन सा friction आएगा kinetic friction कानेटिक friction value mu k into n निकालने के लिए mg cos 45 n इसके सामने n इसके बराबर यह निकलाया अब body slide कर रही है motion में है तो हमने वोला acceleration इधर होगा mg sin 45 minus mu k into mg cos 45 is equal to ma कर दिया और answer आ गया बताए क्लियर हो रहा है अच्छा इसी question को देखिए एक और तरह से बहुत तरह से बच्चों यही same question आ सकता है गुमा गुमा के ठीक है एंगिल ओफ रिपोस वाला इवन बिना एंगिल ओफ रिपोस के नॉलेज के भी question solve करना पर सकता है ऐसा नहीं कि हमेशा एंगिल ओफ रिपोस पता होगा अभी last में दिखाऊंगा मैं जैसे मालो यह एक क्लाइन प्लेइन है ठीक है और यहां एक मास एम रखा है ठीक है और हमसे बोल रहा है कि म्यू की वैलू है 0.75 वेरी गुड और बोल रहा है कि यह एंगिल है 53 डिग्री हमसे फिर वहीं पूछा find कि body rest पे है कि motion पे सबसे पहला सवाल सेकंड पार्ट हमसे पूछ रहा है कि friction force find करिये कानेटिक है कि स्टाटिक है और थर्ड पार्ट हमसे कह रहा है क्या find करिये acceleration find करिये तो बच्चों इस question में सबसे पहले तो angle of repose निकालो हमें तो यह given angle है given angle कितना है 53 यहां पे given angle is what 53 सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा angle of repose अब angle of repose कैसे निकाले देखो इस बाब mu दे रखा है उल्टी कहा नहीं है 0.75 तो हमें पढ़ता है tan theta r is equals to mu तो tan theta r is equals to 0.75 0.75 को हम लिख सकते हैं 3 बटे 4 यानि theta r is equals to tan inverse 3 बटे 4 अब 3 बटे 4 अगर triangle याद हो कई बार मैं बता चुका हूँ 3,4,5 यही तो वो angle है जिसकी बात हो रही है tan theta is equals to perpendicular upon base बचो यह अला जो triangle होता है 3,4,5 इसमें यह angle होता है 37 degree यह अला जो triangle होता है 3,4,5 इसमें 3 के सामने वाला जो angle होता है वो होता है 37 मतलब theta r और कुछ नहीं है theta r हमारा कितना है 37 degree so okay what is angle of repose in this case angle of repose is 37 degree given angle देखो angle of repose से बड़ा है मतलब उपर उठ चुके है मतलब समान नीचे roll करेगा तो पहली चीज़ तो हम sure हो गए body किस में होगी motion में होगी body motion में होगी तो इस तरफ force बोलो mg sin 53 यहाँ जो angle होता है वो यहाँ आता है और इस तरफ कौन सा friction kinetic friction value बोलो mu k into n इधर कौन सी force आएगी mg cos 53 और यहाँ क्या हैगा normal reaction normal reaction किसके बराबर mg cos 53 इसको यहाँ रख दोगे त friction force मिल जाएगा तो पहली जिस तो body motion में है फिर second part friction force निकालना है friction force is mu k into n normal reaction mg cos 45 तो mg sorry cos 53 और यह निकलाया है हमारी frictional force clear है अब आप बोलोगे mu k की value क्या है देखो most of the time exam में क्या करते हैं वो कहते हैं कि mu s और mu k को same मान लो ऐसा reality में होता नहीं है reality में mu s बड़ा होता है mu k थोड़ा छोटा होता है kinetic friction थोड़ा सा कम होता है body का चलते रहना असान होता है body को चलाना tough होता है तो static friction definitely mu s की value थोड़ी जादा होती है पर exam में कई बार वो बोलते हैं दुनों क्या मान लो सेम मान लो अब सेम मानने को बोल दिया तो यहां mu k की जगह आप mu s रख देना जो given है 0.75 यह mu s की value होती है एक ही mu दिया है तो समझ जाओ वही mu s है वही mu k है तो यहां चाहो तो 0.75 के solve कर दो अगर नहीं दिया है तो अगर kinetic friction का coefficient और static का अलग-अलग दे रहा है अब तो अलग-अलग रखो जो दिया है नहीं दिया एक ही दिया है तो उसको यहां पर भी use कर लो friction force मिल गई लास पार्ट था acceleration ताओ देखें लास्ट पार्ट इस एसक्लेरेशन निकाल सकते हैं यह रहा मास M इस तरफ बोलो कितना आया था mg sin 53 और पीछे की तरफ कितना है Frictional force Mu Mg Cos 53 अब Mu जो वाला भी दिया हो काइनेटिक दिया हो तो काइनेटिक रखो बेटर है अगर काइनेटिक दिया तो काइनेटिक रखो Asclaration नीचे की तरफ क्योंकि Body Motion में है क्योंकि यह Angle Angle of Repose से जादा है हमने चक कल लिए Angle of Repose निकाल के अब Body दर गेर रही है तो equation मनेगी Mg Sin 53 माइनस Mu K into Mg Cos 53 is equal to Mass into Asclaration M M M Cancel Asclaration G Sin 53 माइनस Mu K G Cos 53 अब जो भी Cos 53, Sin 53 की वैलू है यहाँ पे पुट कर दो Mu की वैलू अगर Kinetic Friction की अलग से दी है तो वो पुट करो नहीं दी है तो यही वाली पुट कर दो रहांसर मिल जाएगा 53 वाला ट्रैंगल 53 आला ट्रैंगल याद है आपको कैसे निकलेगी Sin 53 Cos 53 यह 53 तो यह 435 उसी ट्रैंगल का दूसरा एंगल है यहाँ तीन होता तो यहाँ 37 यहाँ 4 है तो यहाँ 53 क्या बोला मैं है यहां 3 होता तो 37, यहां 4 है तो 53, इससे तुम cos 53 निकाल सकते हो, cos 53 हो जाएगा 3 बटे 5, sin 53 निकाल सकते हो, sin 53 हो जाएगा 4 बटे 5, sin 53 perpendicular upon happiness, cos 53 base upon happiness, mu की value यही रख दो, अगर नहीं दिये दूसरी, d है kinetic की तो kinetic की रखो, इस तरह से आप exclaration निकाल सकते थे, तो बच्चों इस त solve करना है, ठीक है, मैं एक काम करता हूँ, आपको कुछ values याद करा देता हूँ, इससे आपको कुछ values याद रहें, exam के लिए, यसे मानलो, हम यहां लिख देते हैं, mu s, यहां लिख देते हैं, angle of repose, आपको पता है, कि tan theta r is equals to होता है, mu s, अगर mu s की value 1 है, तो tan theta r is equals to 1, tan theta 1 होता है, जब theta की value 45 हो, mu s की value 0.75 है, जो कि आपने अभी देखा था, 0.75 रखोगे 3 by 4, तो 3 by 4 कब आता है, जब 37 degree हो, इसी तरह से mu s की value अगर 1.33 हो, 1.33 होता है, बच्चो, 4 by 3, 1.33 की value क्या लिख सकते हो, सोचो, 4 by 3, 4 by 3, tan theta is 4 by 3, 4 के सामने अल angle क्या होता है, 35 degree, तब angle of rep 53, तो कुछ angle of repose को आप, mu s के साथ याद रख सकते हो, कि angle of repose दिया है, तो mu s निकाल सके, mu s दिया है, तो angle of repose निकाल सके, दोनों से ही question solve हो सकता है, clear है, थोड़ी logic लगानी पड़ेगी, कहां पे कौन सा method, easy पढ़ ला, चलो कुछ question दिखाते हैं, जहां पे angle of repose के बिना क block रखा है, जिसका mass है 2 kg, यह angle है मेरा 37 degree, हमको mu s की value बताई है, 0.4, mu k की value बताई है, 0.3, हमसे वही सारी चीज़े पूछी है, पहला कि बहुत rest पे है कि motion में है, और क्या find करनी है, frictional force, और क्या find करना है, ask declaration, तो वीडियो को pause करें, इस question को खुद से जरूर try करें, एक बार पॉस करें कि खुद से जरूर try करें, एक दो तीन, चार पाच्छे साथ, आट नौदेस, ग्यारा, try कर लिया, आए देखें, बारा तेरा, चलिए बाई साब, इधर force कितनी आएगी, इधर आएगी 2G sin 37, Mg sin 37, तो sin 37 क्यों है लो, निकालने के लिए मैं side में triangle बना लू, 37 degree, सामने 3, नीचे 4, यहाँ 5, sin 37 कितना हो जाएगा, 3 by 5, तो 2G into 3 by 5 की force इदर खीच रही, G की value मैं 10 ले लेता हूँ, 2 into 10 into 3 by 5, 2s are 10, 2, 2s are 4, 3s are 12, तो इधर जो force खीच रही है, वो है 12, 2 into 10, sin 37 is 3 by 5, 2s are 10, 2, 2s are 4, 4, 3s are 12, तो 12 newton की force इसको गिराना चाहा रही, अब हम क्या निकालने बच्चों, angle of repose निकाले, अब इस mu से angle of repose निकालना possible नहीं है, 0.4 के लिए 10 theta की value हमें नहीं पता, यह हमसे कहेगा 10 theta 0.4 के बराबर, अब यह तो हमें नहीं पता न, 0.4 कब होगा, तो हमें एक काम करते हैं, हम निकालते हैं limiting friction की value, limiting friction क्यातना होता है mu s into n, n कितना होगा, यहां इस तरफ कितना आएगा, 2g cos 37, और इस तरफ आएगा normal reaction, तो normal reaction किसके बराबर होगा, 2g cos 37, so mu s into 2g cos 37, तो mu s की value 0.4, 2 into g की value 10, और cos 37 यहां से हो जाएगा, 4 बटे 5, 5 2s are 10, 2 2s are 4, 4 4s are 16, 16 4s are 64, this will be 6.4, सही है, 5 2s are 10, 2 2s are 4, 4s are 16, 4s are 64, 6.4, तो जो limiting friction हो सकता है, जो maximum static friction है वो 6.4, और जो applied force है वो 12, तो हम side में आके चेक करेंगे, क्या चेक करेंगे, कि F applied क्या है, क्या maximum static friction से, maximum static friction यानि F limiting से ज़्यादा है कि कम है, F applied 12 है, limiting friction 6.4 है, मतलब friction की value इससे ज़्यादा नहीं हो सकती, अब block नीचे गिरेगा, क्योंकि applied force उससे ज़्यादा है, सो क्या start हो जाएगा, motion, decision लेना आता है, मैं पिछले वीडियो से बारबर यहीं सिखा रहा हूँ, कि अगर जो applied force है, वो static friction की maximum value, maximum value कितनी है, 6.4, इससे ज़्यादा हो गई तो block slide करेगा, friction इससे ज़्यादा value नहीं ले सकता, अब block motion में आ जाएगा बच्चों, block motion में आ गया, तो कौन सा friction आएगा, kinetic friction, block के motion में आते ही friction किसमें change हो जाएगा, kinetic में, तो इसको हम अटा दें यहाँ से, कौन सा friction आ जाएगा, kinetic friction, यानि उपर की तरफ जो frictional force लगेगी, that will be kinetic, kinetic friction का formula क्या होता है, mu k into n, तो mu k into 2g cos 37, mu k कितना है, 0.3 into 2 into 10 into cos 37, 4 by 5, 2s are 10, 2, 2s are 4, 4s are 16, 3s are 48, तो 4.8, सही है, 2, 2s are 4, 4s are 16, 3s are 48, तो आप देख रहा है, kinetic friction कितना आया, 4.8, और limiting friction कितना था, 6.4, तो मैं यही आपको बता रहा था, कि kinetic friction limiting से थोड़ा सा छोटा होता है, पिछले वीडियो से बार बता रहा हूं, जो चलने वाला friction होता है, वो just चलने वाले friction से कम होता है, किसी body को move करान मतलब rest से motion में लाना था होता है, एक बार motion में आ गई, तो friction कम हो जाता है, तो ये चीज़ पार करोगे, तब motion स्टार्ट होगा, और जब motion स्टार्ट होगा, तो friction काईनेटिक में चेंज होगा, जब तक इसको cross नहीं करोगे, बार कि पार बैर कि लूशन क्रोगे तब तक मो लोगो friction की value भी मिल गई, fine, friction force कितनी आई, 4.8 newtons, clear है, last part था है acceleration, तो आई acceleration निकाले, acceleration निकालने के लिए FBD बनाएंगे हम, acceleration निकालने के लिए FBD, यह रहा मास M, इस तरफ force कितनी है, 12, इस तरफ force कितनी है, 4.8 friction की, तो acceleration इधर होगा, कितना होगा, 12, minus 4.8, net force, इस तरफ, is equals to mass into acceleration, अब यहां से जो भी acceleration की value है, you can find it easily, निकाल सकते हैं, total force इस तरफ, is equals to mass into acceleration, तो इस तरह से ऐसे questions को आपको solve करना है, step by step, logic by logic, आइए, एक question और देता हूँ, चलिए, इसी question में, कुछ changes कर देता हूँ, मैं, same question में, अब क्यों आर आप खुद से फिर से करिएगा, मान लिजे, यही पे, यह angle अभी भी 37 degree है, यह mass अभी भी 2 kg है, mu s की value अभी भी भी 0.4, mu k की value भी भी 0.3, और मैंने इस बार एक external force लगा दी, यहाँ पे, 4 newton की, उपर की तरफ, फिर से आपसे पूचा, find, find, frictional force, find, frictional force, find, escalation, फिर से, चलिए, पॉस करें, खुद से try करें, थोड़ा सा change कर दिया, इस बार एक force उपर की तरफ लगा दी, पॉस करें, खुद से try करें, एक, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठना, दस, क्यारा, बारा, तेरा, कलिया भी यहाँ, चार, निटन, फोर्स लगे, साथ, इस डिगरी टिगरी पे, टूके जीगी दे, ओए, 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 चलो भाई, कलिया, आईए देखते हैं, तो भाई, इस तरफ force आएगी, 2G sin 37, जो कि हमने अभी calculate की थी, 2 into 10, sin 37 हमारा कितना था, 3 by 5, 2s are 10, 2s are 4, कितनी आई थी, 12, और उपर कितनी force है, 4, मतलब net force किदर लग रही है, नीचे की तरफ, कितनी, 8, तो अगर मैं यहाँ block बना लू, तो block नीचे net गिनना चाहता है, 8 newton से, 12 इस तरफ लग रही, 4 external उस तो friction force will try to act in the upward direction, friction opposes relative motion, यह मत कहना कि 4 newton उपर लगाया है, तो friction पीछे, पहले देख लो कि resultant force किदर है, तो हमने देखा resultant force नीचे आ रही थी, block असल में गिरने किदर वाला था, नीचे, नीचे कितनी force गिर आ रही थी, 12, उपर तुमने कितनी लगाई, 4, अभी भी block किद गिर रहा नीचे, तो friction किदर लगेगे अभी भी, उपर relative motion को oppose करेगी, अब हम चेक कलने कौन सा friction है, तो हम निकाल के देख लेंगे limiting friction, limiting friction की value mu s into n, mu s की value 0.4, n की value हमने निकाल ली थी अभी, बोलो, 2g cos 37, यह होगा, normal reaction के पराबर, तो 2g cos 37, तो 0.4 into 2 into 10 into cos 37 कितना था अपन 4 बटे 5, 5, 2s are 10, 2, 2s are 4, 4, 16, 6.4, तो जो limiting friction हो सकता है, वो 6.4 हो सकता है, और जो applied force है, वो उससे जादा है, कितनी है, 8 है, यानि applied force limiting को फिर से cross कर गई, इस बार applied 12 नहीं, कितनी हो जाएगी, 8, अभी भी applied limiting को cross कर रही है, पीछे की तरफ maximum friction लग सकता है, 6.4, और यह force उस से किस में आ जाएगी भाई साब, motion में आ जाएगी, motion में आ जाएगी तो कौन सा friction लगेगा, kinetic friction, kinetic friction की value, fk is equals to mu k into n, किती value, 0.3, 2g cos 37, तो 0.3 into 2 into 10, cos 37, 4 बटे 5, 5 to the 10, 2 for the 8 to the 16, 3 to 48, यानि 4.8, तो friction की value हो गई, 4.8, mass कितना है, 2, फिर escalation निकाल लिए, escalation हो जाएगी नीचे, मेरे ख्याल से अब आप कर लेंगे, net force 8 minus 4.8 is equals to, net force is equals to mass into escalation, यहाँ से आप निकाल लेंगे, escalation, तो इस तरह से आप कोई भी question solve कर सकते हो, inclined plane का, एक question में आखरी और कर आ रहा हूँ, उसको जरूर देख लो, पू हमारा आज का आखरी question होगा, जैसे मानलो, यह angle 60 degree है, यहाँ एक mass रखा है, 6 kg का, ठीक है, हमको बोल रहा है, muis की value है 0.6, muk की value है 0.4, हमसे कहरा है, यहाँ कितनी force लगाएं, यहाँ कितनी force लगाएं, इस force के आप value find करिये, जिस से, पहला point, block stationary रहे, block क्या रहे, stationary रहे, ठीक है, दूसरा point, move करे, downward, move करे, downward, with constant velocity, with constant velocity, यह सवाल कर लो, बहुत से concept clear होंगे, और third point, move करे, upward, with acceleration of 4 meter per second square, इसको note करिये, पहले question को, जरूर से try करेंगे, इसको खुद से, जरूर से try करेंगे, सब लोग pause करके, तभी मज़ा आएगा, हमसे बोला है, यहाँ पे कितनी force लगाएं, कि block क्या रहे, stationary रहे, पहला point, दूसरा point, move downward, with constant velocity, और तीसा point, move upward, with acceleration of 4 meter per second square, मतलब, इसमें सब कुछ cover हो जाएगा, inclined plane से related, जितनी भी बाते हैं, चलिए, स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले, stationary, उसके आद, move downward, with constant velocity, और थर्ड नमबर, move upward, with escalation, सबसे पहला part, solve करते हैं, कि block हमारा, कैसा रहे, stationary रहे, चलिए बच्चो, अगर block को stationary रखना है, तो नीचे की तरफ force लगेगी, 66 g sin 60, सही है, mg sin theta, ठीक, अब block को आप इदर से पकड़ के stationary रखना चाहते हैं, force लगा के, block गिरना किदर चाहता था, नीचे, उपर कौन सी force लगेगी, friction, अब बोला है, force लगा के stationary हो रहा है, मतलब अपने आप गिर रहा होगा, मतलब already limiting friction act कर रहा होगा, ये question की language से समझो, पूछ रहा है, कितनी force लगा हैं कि block को stationary रखे हैं, मतलब block पहले से stationary नहीं है, block गिर रहा था, तो अभी जब block गिर रहा है, मतलब उपर की तरफ कौन सी force add कर रही होगी, limiting लग रही होगी, तब भी block गिर रहा होगा, उसके बाद हमें F लगानी है, तो definitely उपर F limiting लग रही हो कि इस plane में कोई motion नहीं हो रहा, जितनी force उपर उतनी force नीचे, तो 0.6 into 6 G into cos 60, तो यह हो जाएगा, 0.6 into 6 into G की value 10, cos 60 is 1 by 2, तो यह हो जाएगा, 2, 3s are 6, 3, 6 are 18, और यह 10, तो यह मर गया, कितना हैं, 18, तो उपर limiting friction add कर रहा था, 18, नीचे की तरफ पहले से force किती लग रही है, 6 into 10 into sin 60 is root 3 by 2, 2 1s are 2, 2 3s are 6, 3 into 1.732 into 10, see this will be 3, 3 is a 9, 3 7 is a 21, 3 1 is a 3, 2 5 multiplied by 10, 5.19 multiplied by 10, this is approximately 51.9 newton, which we can say is 52 newton, तो नीचे की तरफ force जो लग रही है, वो 52 है, जो गिरा रही है block को, और जो limiting friction, maximum friction लग सकता है, वो 18 लग रहा है, तो जो बात मैं बोल रहा था, वो सही थी, कि block इस टाइम नीचे फिसल रहा होगा, क्योंकि friction अपनी maximum value लेने के बाद भी block को रोक नहीं पा रहा, ठीक, यहां तक हमने थी calculation की, 6G sin 60, और FL की value मियू सिंटू N, FL की value कित्ती होती है, मियू सिंटू N, कोशिश कर रहा है रोकने की, पर रोक नहीं पा रहा, block नीचे फिसल रहा है, हम से पूछ रहा है, हम कितनी force लगा है, कि block stationery हो जाए, तो अभी हम इसमें एक force और add कर दें, यह बच जाए, तो इस तरह force F plus 18 is equal to इस तरह की force, 52, so F is equal to 52 minus 18, so this will be 434, तो कितनी force required है, 34, 34 plus 18 कर दें, 30, 10, 40, 48 और 452, बराबर हो जाएगा, तो अगर हम 34 N की force उपर लगा दे, तो ब्लॉक गिरने से बच जाएगा, और उस time friction कैसा लगेगा, limiting, 34 से बड़ी लगा होगे, तो भी रुका रहेगा, अच्छा, अगर 34 से बड़ी लगाएं, तो क्या होगा, logical question discuss कर लो, इक दो, मालना मैं 35 लगा दूं तब क्या होगा, अगर मैं इसको 35 लगा दूगा, तो friction थोड़ा कम हो जाएगा, भाई, friction तो हमारा कौन सा है, static है, मैं 48 लगा दूं, friction 4 हो जाएगा, मतलब block कैसा रहेगा, stationary, मैं 53 लगा दूं, मैं क्या लगा दूं, 53 लगा दूं, तो यह ली force जादा होगी, block इदर भागना चाहेगा, पर block भागेगा नहीं, friction पीछे लगने लगेगा, friction opposes relative motion, तब motion आगे होने लगेगा, logic समझ रहे हैं, चलिए, next question देखे, next part देखेंगे, तो शाद और clear हो, so, यहाँ तक हमने इतनी बाते समझी, next part था, फिर से, find F, और condition change कर दी, कि block किदर move करेगा, block moves downward, downward, with constant velocity, with constant velocity, नीचे move करे, with constant velocity, अच्छा भईया, यानि block का motion नीचे होना है, बहुत बढ़िया, तो मैं इस सारी चीज़े हटा दू, block का motion किदर होना है, नीचे, तो motion इधर होगा, बच्चों, block का motion अगर नीचे होगा, तो friction की force उपल लगेगी, this is friction, अब क्योंकि motion हो रहा है, तो friction कौन होगा, kinetic, kinetic या static, बोलिए, kinetic, क्योंकि क्या बोल रहा है, वो, block moves downward with constant velocity, मीचे move कर रहा है, ठीक है, तो इस ताइम friction लगेगा, kinetic, तो kinetic friction की value होती है, mu k into, mu k कितना है, 0.4 n कितना है, 6 g cos 60, normal reaction इसके बराबर, तो 0.4 into 6 into g की value 10, cos 60 is, 1 by 2, तो 2, 3s are 6, 3, 4s are 12, यह point से मर गया, कितना है, 12, तो friction की force कितनी लग रही है, 12 newton, kinetic friction, उपर की तरफ, और नीचे force है, 52, पर move कैसे करना है, block moves downward with constant velocity, block moves downward with constant velocity, मतलब block का exclaration कितना होगा, 0, constant velocity, नीचे जाएगा, but exclaration कितना, 0, मतलब कर यहां मिसका FBD बनाए, तो block नीचे जा रहा, motion इदर हो रहा, force कितनी लग रही, 52, उपर की तरफ kinetic friction लग रहा है, जिसकी force कितनी है, 12, पर नीचे constant velocity जाना है, तो इधर एक external force F, जो हम लगाएंगे, वो कितनी हो जानी चाहिए, 40, clear है, 40, 40 plus 12 is 52, control में आगी बात, आगे की नहीं आगे, must control में आगी, 40 plus 12, 52, इधर भी 52, block नीचे जा रहा था, इसलिए friction उपर लगा, क्योंकि block move कर रहा था, इसलिए friction kinetic लगा, इसके बात बोला constant velocity तो acceleration भी 0 करना चाहिए, अभी तो नीचे की तरफ accelerate कर रहा है, क्योंकि force नीचे तरफ जादा है, तो force उपर लगाई, 40, second part का answer हो गया, 40, आए थर्ड पार्ट सौल clear एकदम, थर्ड पार्ट सौल परते हैं, find F, थर्ड पार्ट में हमसे बोला है, find F, if block moves downward, block moves downward, नहीं, upward, block moves, इस बार क्या था, upward, with acceleration 4, चार की acceleration से उपर जाएगा, यानि motion इस बार उपर हो गया, पहली बात तो, motion किदर हो गया, upward direction में हो गया, इसको मैं यहां से हटा दू, motion किस direction में हो गया, upward, अगर block का motion बच्चों उपर है, तो friction किदर लगेगा, downward, friction opposes relative motion, motion अपवर है, so friction force आ गई, downward, क्योंकि motion हो रहा, तो friction कौन सा होगा, बच्चों, kinetic होगा, kinetic friction कितना होता है, mu k into n, इसकी value तो change नहीं होती, कितना है, 12, तो पीछे की तरफ friction लगेगा 12, और यह 52 भी पीछे, क्या मेरी बात आपको एकदम समझ में आ रही है, कि कुछ कुछ समझ में आ रही है, kinetic friction क्यों लगा, क्योंकि motion हो रहा, friction पीछे क्यों लगा, क्योंकि block उपर जा रहा, तो 12, width, escalation, 4, उपर की तरफ escalation, 4 चाहिए, चलिए भाई, यहां FBD बनाते हैं block का, अब इसकी जर्वत भी नहीं है, किस चीजिस की, आईए, block का FBD बनाए, यह रहा block 6 kg का, नीचे की तरफ force, एक तो 52, जो 6 g sin 60 से आई, एक force और आई, 12, kinetic friction वाली, एक force उपर F चाहिए, और escalation उपर की तरफ कितना चाहिए, 4, net escalation किदार हो रहा, अपवर्ड हो रहा, तो इसकी equation क्या बनेगी, net force किदार हो नहीं चाहिए, अपवर्ड, F-52-12, यह net force हो गई, किस direction में, अपवर्ड direction में, क्योंकि ascalation की तरफ चाहिए, उपर, is equals to mass into escalation, यह हो गया हमारा F-64, is equals to 6 into A की value 4, 6 4s are 24, F is equals to 24 plus 64, 88 newton, तो लास्ट पार्ट में हमारा answer हो जाएगा, 88 newton, तो friction का direction कैसे कैसे रखना है, यही चीज़ important है, कब static रखना है, कब kinetic रखना है, यह भी important है, angle of repose तो एक बहुत छोड़ा topic था, questions तो यहाँ depth से आते हैं, क्या आपको आज का concept clear हुआ, अगर clear हुआ तो बहुत बधाई हो, आगे पढ़ाई करते रहे, all the very best.